गुड मॉर्निंग साथियों, शैक्षिक समाचार राजस्थान 10 अप्रैल 2019 आज के मुख्य समाचार मैं ओम प्रकाश। पटवारियों के 5000 पद खाली, एक साल से अटकी हुई 2000 पदों पर भर्ती। जयपुर। सहायक कृषि अधिकारी के 130 पदों की भर्ती समीक्षा परीक्षा 31 मई को। सीकर। पुनर्मूल्यांकन फीस चालीस रुपये प्रति पेपर बढ़ाई, अस्सी रुपये रजिस्ट्रेशन शुल्क लगेगा। जयपुर। थर्ड ग्रेड शिक्षक भर्ती लेवल एक के आठ हज़ार पदों के रिसफल परिणाम जल्द। जयपुर। वर्धमान महावीर खुला विश्वविद्यालय कोटा दूरस्थ शिक्षा माध्यम से बीएड करने हेतु प्रवेश परीक्षा 2019। आरपीएससी सोशल साइंस और गणित के पेपरों में दो दो परसेंट डिलीट। अजमेर। नौवीं और ग्यारहवीं की वार्षिक परीक्षा के प्रश्न पत्रों का वितरण। जोधपुर। फिर बदला आरयू की केंद्रीय लाइब्रेरी का समय। जयपुर। सरकारी स्कूलों के विद्यार्थियों को मिलेंगे कैरियर विकल्प। जोधपुर। सीबीएसई सीधे प्रवेश के नियमों में होगा बदलाव। उदयपुर। आरयू में लंबे समय से खाली पड़े हैं पद। जयपुर। लेब बॉय को कनिष्ठ लिपिक के पद पर पदोन्नत करने के आदेश दिए हैं। जोधपुर। सरकारी स्कूलों के कमजोर विद्यार्थियों की लगेगी अतिरिक्त कक्षाएं, कक्षा पाँच तक के बच्चों को मिलेगा लाभ। भीलवाड़ा। राजस्थान विश्वविद्यालय ने पुनर्मूल्यांकन के लिए मांगे आवेदन। जयपुर। स्कूली बच्चों को हाथ धोने के लिए प्रेरित करें। धौलपुर। इस बार मोबाइल ऐप से होगी जनगणना। नई दिल्ली। पच्चीस फीसदी पेपर का पुनर्मूल्यांकन, डीयू पेपर की नहीं होगी फिर से जांच, विश्वविद्यालय की समय पर रिजल्ट जारी करने की कवायद। जयपुर। एमडीएस विश्वविद्यालय की परीक्षाएं 22 से स्थगित हो जाएगी, 13 मार्च को टली दो परीक्षाएं 20 अप्रैल को होंगी। अजमेर। शिक्षा विभाग की रैंकिंग में अजमेर चौदहवें स्थान पर, कई मापदंडों के आधार पर होता है आकलन। अजमेर। तो दोस्तों ये थे आज के राजस्थान के शैक्षिक समाचार। वीडियो को लाइक और शेयर करें। चैनल को आप यदि नए हैं तो सब्सक्राइब जरूर कर लें, क्योंकि शिक्षा और रोजगार से संबंधित हर एक खबर आपको इस चैनल पर सबसे पहले मिलती है। दोस्तों धन्यवाद।